खुद का बुटीक कैसे शुरू करें जानिए इस वीडियो में। दोस्तों, आज का जो दौर है वो फैशन का दौर है। इस दौर में ज़्यादातर लोग अपने पसंद के कपड़े, अपने डिज़ाइनिंग किए हुए मतलब अपने ख़ास डिज़ाइन जैसे वो चाहते हैं वैसे डिज़ाइन के कपड़े पहनना वो पसंद करते हैं। और मुश्किल तब होती है जब ऐसे लोगों को अपने पसंद के कपड़े रेडीमेड कपड़े की दुकान पर नहीं मिलती, तब उनको इस तरह के बुटीक में जाना पड़ता है अपने पसंद के कपड़े को सिलवाने के लिए, अपने जैसे डिज़ाइन वो चाहते हैं वैसे डिज़ाइन के कपड़े सिलवाने के लिए। तो ये बुटीक का business जो है बहुत ही अच्छा और बहुत ही ज़्यादा डिमांड में रहने वाला business है और बहुत ही अच्छा चलता है। स्पेशली महिलाएँ जो हैं वो इसकी खास ग्राहक होती हैं, कस्टमर्स होती हैं। तो अगर कोई इस बुटीक के business को स्टार्ट करना चाहता है तो उसे कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, कितना प्रॉफिट उसे देखने को मिलेगा, किस तरह का लोकेशन चाहिए होगा, किन-किन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी, सारा कुछ जानते हैं इस वीडियो में विस्तार से। तो दोस्तों, इस business को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले तो ये है कि आपको सिलाई करना आना चाहिए। बहुत बड़ा ज़्यादा मास्टर आप उसमें नहीं है तो भी आपको बेसिक जो सिलाई है वो आना चाहिए, मेजरमेंट लेना वगैरह आना चाहिए, बेसिक नॉलेज जो है वो आपको होना चाहिए, आपको बेसिक ज्ञान होना चाहिए, तो आप बुटीक का business जो है वो स्टार्ट इजीली कर सकते हैं। अब अगर आपको सिलाई नहीं आता, आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है, तो फिर पहले आपको तीन महीना, छः महीना जो भी इसका जो ट्रेनिंग का पीरियड है वो आपको ट्रेनिंग लेकर किसी अच्छे इंस्टीट्यूट से ट्रेनिंग लेके आपको उसके बाद इस business को स्टार्ट करना होगा, ताकि ये business आप अच्छे से रन कर सकें। वरना मुश्किल ये होगी कि आप सिर्फ इन्वेस्टमेंट करेंगे और आपको फिर दूसरे पे निर्भर रहना होगा, आपको किसी और को रखना होगा सिलाई उलाई के काम के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आप खुद ही इंडिविजुअली स्टार्ट करने चाहते हैं तो फिर आपको ये जो काम है यानी कि बेसिक जो सिलाई का, मेजरमेंट का, इन सब का जो ज्ञान है वो आपको होना चाहिए, नॉलेज जो है वो आपको होना चाहिए। अब बात करते हैं कि इस business को स्टार्ट कैसे लोकेशन पे करें। तो अच्छे लोकेशन पे करना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब लोकेशन ऐसा हो जैसे कि भीड़ भाड़ वाला एरिया हो, लोगों का बहुत दिन भर आना जाना होता रहता हो, ऐसा लोकेशन हो जैसे कि मेन मार्केट वगैरह है, ये बहुत अच्छा लोकेशन माना जाता है इस तरह के business के लिए। तो अगर आप चाहें तो ऐसे लोकेशन पे आप कोई शॉप जो है वो रेंट पे लेके business को स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आपके पास बजट कम है तो आप जहाँ रहते हैं अपने घर में भी आप छोटा सा स्पेस यूज़ करके आप जो है वहाँ से भी इस business को स्टार्ट कर सकते हैं। पर उस मामले में जो है आपको उस तरह का प्रॉफिट इनिशियली देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आप जो है एक सीमित जगह पे आप business को स्टार्ट कर रहे हैं। तो कम इन्वेस्टमेंट में आपका business स्टार्ट तो हो जाएगा, लेकिन आपको प्रॉफिट भी कम ही देखने को मिलेगा, क्योंकि आप उतना ही ज़्यादा आप इनकम कर पाएँगे जितना ज़्यादा जो है लोगों तक आपके शॉप के बारे में, आपके बुटीक के बारे में लोगों तक पहुंचेगा और जिनको आपके आसपास के जो एरिया में जो रहने वाले हैं वो जो ऑर्डर लेकर आएँगे उनके ज़रिए जो आपको इनकम होगी। और वहीं पर आप जैसे मेन मार्केट वगैरह में अगर आप शॉप ओपन करते हैं तो चारों तरफ से जो लोग उस मार्केट में आना जाना कर रहे हैं, जिनको रिक्वायरमेंट है बुटीक में जाके अपने पसंद के कपड़े सिलवाने की, वो लोग जो है इजीली आपको ऑर्डर देंगे। तो आपको उस मामले में आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा ज़्यादा ज़रूर होगा, लेकिन आपका प्रॉफिट भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब ये भी है कि इस business को अगर आप सक्सेस करना चाहते हैं, सक्सेस पाना चाहते हैं इस business में, तो पहले आपको अपने एरिया के आप, आपका जो जहाँ भी आप business को स्टार्ट करना चाहते हैं उस शहर में, उस एरिया में जो ज़्यादातर लोग किस तरह का ड्रेस का डिमांड रखते हैं, किस तरह का ज़्यादा ट्रेंडिंग है ड्रेस का, कौन सा ड्रेस ट्रेंड में ज़्यादा है, किस तरह का ड्रेसेस जो है वो ज़्यादा डिमांड में है, ये आपको जानकारी हासिल करनी होगी, ये आपको जानकारी प्राप्त करनी होगी। उसके बाद आप इस business को इजीली स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये भी है कि अगर आप business को स्टार्ट कर रहे हैं तो आप चाहे घर के अंदर में भी शुरू कर रहे हैं तो भी, और अगर आप कहीं शॉप लेके स्टार्ट कर रहे हैं तो भी आपको कुछ इंटीरियर का काम कर, करवाना पड़ता है, जैसे काउंटर वगैरह बनाना पड़ता है और थोड़ा बहुत जो है इंटीरियर का काम कराना होता है। साथ ही कुछ बेसिक चीज़ें आपको ख़रीदारी करनी होती हैं, जैसे कि सिलाई मशीन, कैंची, धागा वगैरह, साथ ही इस्त्री वगैरह। और कई बार आपको कपड़े का रॉ मटेरियल भी ख़रीद कर लाना पड़ता है, क्योंकि जो कस्टमर है वो आपको बस ऑर्डर देता है और आपको कपड़े वगैरह सारा कुछ आपको ही देना होता है सिल के बना के। तो इस तरह से कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको ख़रीदारी करनी पड़ती है business को स्टार्ट करने के लिए। उसके बाद आप business को ईज़िली जो है स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये भी है कि अगर आपने business स्टार्ट किया है तो आज के टाइम पे अपने business का प्रमोशन करना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक पहुँच सके और आपको जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर मिल सके। तो इसीलिए आपको अपने business का प्रमोशन करना भी बहुत ज़रूरी है। अब वो चाहे आप ऑफलाइन मान लीजिए या फिर ऑनलाइन मान लीजिए या दोनों तरीके से मान लीजिए, जैसा आप करना चाहें आपको करना होगा। अब असली चीज़ की बात करते हैं कि भाई इस business को अगर स्टार्ट करना है तो इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट दोनों कितना देखने को मिल सकता है। तो कम से कम इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो पचास हज़ार तक के कम इन्वेस्टमेंट में आप इजीली एक बुटीक स्टार्ट कर सकते हैं। वहीं पर प्रॉफिट की अगर बात करें तो स्टार्टिंग में आप दस से बारह हज़ार तक जो है इजीली आप इनकम करना शुरू कर सकते हैं। फिर जैसे धीरे-धीरे आपका business जमने लगेगा, चलने लगेगा, तो फिर आप जो है चालीस से पचास हज़ार तक इजीली कमा पाएंगे महीने के।
अब एक चीज़ और भी इसमें ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप ऑफलाइन बुटीक स्टार्ट कर ही रहे हैं तो आप जो है ऑनलाइन भी आप एक बुटीक का स्टार्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन भी अपना एक प्लेटफॉर्म बना के आप अपना बुटीक का business जो है स्टार्ट कर सकते हैं और उसके ज़रिए भी आप अच्छा इनकम कर सकते हैं। पर उसमें ऐसा है कि अमेज़न फ्लिपकार्ट में आपको पहले से बना बनाया ड्रेस आपको अपने बुटीक में रखना होगा और उसी ड्रेस को अमेज़न फ्लिपकार्ट में लिस्ट करना होगा और उसे आपको सेल करना होगा। अब अमेज़न फ्लिपकार्ट के ज़रिए, मिंत्रा वगैरह और भी जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, इनके ज़रिए आप अपने डिज़ाइन किए हुए जो भी ड्रेसेस हैं उसको सेल कर सकते हैं अपने बुटीक के ज़रिए और आप जो है अच्छा इनकम एक्स्ट्रा ऑनलाइन के ज़रिए आप कमा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप बुटीक का business स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आज के टाइम पे, बहुत ही अच्छा इनकम करने का यह साधन आपके लिए बन सकता है।